देश को तेजी से विकास के रास्ते पर ले जाने के लिए पीएम मोदी हर बैठक में जनप्रतिनिधियों को विकास का मूल मंत्र देते हैं। आने वाले सालों में देश कहां से कहां पहुंचेगा, लोगों की तकदीर कैसे बदलेगी, कैसे होगा तेजी से विकास, इसके लिए पीएम मोदी ने नीति आयोग की बैठक में 15 सालों का रोडमैप तैयार किया। नीति आयोग की गवर्निंग काउंसिल की तीसरी बैठक में पीएम मोदी ने न्यू इंडिया का विजन पेश किया। इसमें 7 साल का रणनीतिक दस्तावेज और तीन साल का एक्शन प्लान शामिल है। बैठक में मोदी ने कहा कि न्यू इंडिया का विजन तभी साकार हो सकता है जब राज्य और उसके मुख्यमंत्री मिलकर प्रयास करें। पीएम ने कहा कि केंद्रीय योजनाओं, स्वच्छ भारत, स्किल डिवेलपमेंट और डिजिटल पेमेंट पर मुख्यमंत्रियों की राय ली जाएगी। पीएम के मुताबिक देश में बदलाव लाने के लिए नीति आयोग नए जोश के साथ कदम उठा रहा है। पीएम ने यह भी माना कि नीति आयोग सरकारी इनपुट्स पर आधारित नहीं है। बदलाव को साकार करने के लिए युवा विशेषज्ञों और एक्सपर्ट्स को जोड़ा गया है। बता दें कि इस बैठक में कैबिनेट मंत्री, राज्यों के सीएम, अधिकारी, नीति आयोग के सदस्य और खास तौर पर बुलाए गए मेहमान शामिल हुए। हालांकि पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल इस बैठक में नहीं गए। केजरीवाल की जगह डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया बैठक में हिस्सा लेने पहुंचे। तो पीएम मोदी ने आने वाले 15 सालों के विकास का खाका इस मीटिंग में तैयार कर दिया है, लेकिन अब देखना होगा कि ये योजनाएं धरातल पर कब तक उतरती हैं। देश को बदलने का सपना जो पीएम देख रहे हैं, क्या वो साकार हो पाता है या नहीं। देखते रहिए DB Live.